फ्रेंड्स, आज मैं दिखाऊंगी ब्लाउज के armhole ki niche ki taraf से बिल्कुल इस तरफ से पीछे की साइड से यहाँ पे आपका wrinkles क्यों होता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है, तो, तो वो क्यों होता है, कटिंग करते वक्त आपको क्या ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे देखिए डीप नेक के लिए मैंने लिया मेजरमेंट। ब्लाउज की लंबाई देखिए मैंने फोर्टीन इंच लिया, लंबाई आप अपने हिसाब से लीजिएगा। शोल्डर मैंने यहाँ पे फाइव एंड हाफ इंच लिया और armhole देखिए पौने छः लिया, सिक्स इंच से मैंने दो सूत कम लिया। तो ये डीप नेक ब्लाउज पे इस तरीके से होता है। armhole आपको कम लेना है और नेक का चौड़ा मैं यहाँ पे टू इंच रखूंगी और डीप अपने हिसाब से आप ले सकते हो। तो ये डीप नेक हो गया है। अभी देखिए छाती का चौथा भाग लेना है। मैं थर्टी फोर का चौथा भाग यहाँ पे एट एंड हाफ इंच पे निशाना दिया। उसके बाद मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पे ढाई इंच लिया। अभी यहाँ पे शेप देना है। तो शेप देते वक्त आपको क्या ध्यान में रखना है, उसके बाद यहाँ पे armhole के बिल्कुल नीचे की तरफ से ये फूला नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल जो आपका फिटिंग्स मेजरमेंट है वहाँ से आपको वन इंच अंदर की तरफ और एक निशाना देना है। तो जो लोग नहीं है उन लोगों को इस तरीके से आपको निशाना देना है। देने के बाद ये शेप देना है। अभी यहाँ पे आप चाहो तो इसको डायरेक्ट इस तरीके से ये शेप दे सकते हो यहाँ पे ऐसे, और कोई निशाना देने का जरूरी नहीं होता है, आप ऐसे भी डायरेक्ट दे सकते हो। फिर भी आप चाहो तो यहाँ से बिल्कुल यहाँ से आप जो मेन पॉइंट है यहाँ से आप वन इंच से दो सौ ज़्यादा सीधा इस तरीके से वन पॉइंट टू सूत इतना आप ऊपर की तरफ से ये निशाना दे सकते हो। यहाँ तक हो गया है। लेकिन दिक्कत कहाँ पे होता है, बिल्कुल यहाँ पे आने के बाद आपका ये दिक्कत होता है। आपको जरूर यहाँ से नीचे की तरफ से लेना है। देखिए यहाँ पे देखिए इस तरफ देखिए कितना है, लगभग पौने एक। यहाँ से मैंने पौने एक zero point seven five inch मैंने नीचे की तरफ लिया और यहाँ से देखिए कितना हाफ इंच, यहाँ से जीरो पॉइंट फाइव इंच मैंने नीचे की तरफ से लिया और यहाँ से मैंने जीरो पॉइंट सेवन फाइव पौने एक और हाफ इंच नीचे की तरफ से मैंने ये शेप दिया। इस तरीके से शेप आपको जरूर देना है बैक साइड पे। इस तरीके से armhole का मेजरमेंट लेने से बैक साइड पे या ब्लाउज के नीचे की तरफ से जो wrinkles होता है वो आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा, लेकिन ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा। हंड्रेड परसेंट wrinkles आपका नहीं जाएगा, थोड़ा बहुत एक दो wrinkles आपका जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि नॉर्मल जो सिल्क और कॉटन का फैब्रिक है उस तरीके के फैब्रिक में आपको 100% wrinkles दूर करना बहुत ही मुश्किल होता है। डीप नेक ब्लाउज में थोड़ा बहुत ही रह जाता है। अगर आपकी ब्लाउज की फैब्रिक बहुत ही सॉफ्ट होता है उस टाइम पे आपको बैक साइड पे wrinkles बहुत ही कम देखने को मिलेगा। तो जब भी आप डीप नेक ब्लाउज कटिंग करते हो तो हमेशा आपको ये दोनों बात ध्यान में रखना है। यहाँ पे भी आपको शेप सही तरीके से देना है और यहाँ से भी आपको नीचे की तरफ देना है, तब देखिएगा आपके ब्लाउज परफेक्ट होगा। तो उम्मीद है ब्लाउज के नीचे की तरफ जो wrinkles होता है वो क्यों होता है आपको समझ में आ गया होगा। तो इसके बाद भी अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है आप हमें जरूर कमेंट में बोल सकते हो। वीडियो पसंद आने पे एक लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं वीडियो पसंद आने पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करना ना भूलें मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब करके रखा है उन लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मुलाकात होगा दूसरे वीडियो के साथ।